तो हलो दोस्तो स्वागत है आप सबका गुरुकुली स्कूल पर जहां पर हम आपके लिए लेके आएं बिल्कुल एक ब्रैंड नू लैप्टॉप की अन्बॉक्सिक लेनवो आइडिया पैट 3 जो की अभी हाली में लॉंच हुआ है 24 सप्टेंबर 2020 में लॉंच हुआ है और य चीज हम आपको इसमें बताएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी अन्बॉक्सिक मैंने इसको अन्पैक पहले ही कर लिया था अब इसकी अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं बिल्कुली लेटेस्ट लेट्टॉप है जो कि अभी हाली में लॉण्च हुआ हूँ हुए इसके साथ हम देखते हैं कि हमको बॉक्स में पहले क्या मिलाए है यह रेखे हमको एक चार्जिंग केबल के साथ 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 एक चार्जिंग अडेप्टर मिला है इस लाप्टॉप के साथ बिल्कुली ब्राइंड न्यू ल और यह देखिए, बॉक्स के अंदर से लेप्टॉप हमने निकाल लिया है, यह साथ में हमको कुछ बुकलेट्स इसके मिली, जैसे की सेफटी और वारेंटी कार्ट, इस वन इस उसर मैनुवल, और यह दिस वन इस विंडोस 10 वी दिस्ट्रिबूशन कार्ट, तो हम अपने लाप्टाप को स्टार्ट करते हैं, और पैक करना, इसको मैं स्टार डग देता हूँ, यह देखिए, बिल्कुल नया असा है, आप देख सकते ही कितना ज़वज़ा sleek design है इसका, बहुत ही हलका laptop है यह और आपके budget की best fit laptop है यह, बिल्कुल metallic grey color का है यह laptop, तो चलिए इसकी features के बारे में मैं आपको कुछ बताता हूँ, यह किस तरीके से laptop है किस तरीके से आपके budget में fit करता है, सब चीज़े बताऊंगा मैं, So this is our Lenovo IdeaPad 3 thin and light laptop, यहां पर आप देख सकते हैं कि Lenovo ने अपनी branding दे रखी है, कितना इसका smooth design है, क्या metallic grey color का design है, बहुत ही smooth keyboard and this is our screen which is 15.6 inches, यह pre-loaded Windows 10 home suit के साथ आता है और साथ ही साथ इसमें आपका Microsoft MS Office का pre subscription मिलता है 2019 version, इसमें जो processor है आपका वो है 2.1 GHz AMD Ryzen 5 3500U Quad-Core processor, जो की Intel i5 & i7 को टकर दे रहा है आज के market में, and this laptop comes with the RAM of 8GB DDR4 RAM and it has a storage of 1 TB hard disk plus 128 GB solid state drive, यह solid state drive अब आप लोग के मन में प्रशन उत्रा होगा कि यह solid state drive क्या है आपका, actually में, solid state drive actually में आपकी वो चीज़ है जो आपकी भारी-भारी apps होती है, अगर आप इसमें आप रन करोगे तो आपका laptop lag ना करें, इसलिए आप solid state drive आप लगाते हो इसमें, solid state drive आप जो लगाते हैं इसमें, mainly आपका जो इस laptop की performance है उसको improve करने के लिए है, और साथ में इसमें आपको एक ग्राफिक कार्ड मिलता है, यहाँ पे देखी इसमें लगा हुआ एक ग्राफिक कार्ड AMD red on vega 8 integrated graphics के साथ आपको मिलता है, यह आपका 15.6 inches का display है, जो की 1920 x 1080 pixels का LED backlight display है, जो की आपके ice के लिए बहुत ही जादा comfortable है, और इसके साथ जो आपके speakers हैं, वो आपके एक डाउन साइड में इसके, जो की 1.5 watt के dual speakers, stereo speakers है, HDDolby Audio के साथ, तो यह laptop मुझे जो पड़ा है, वो Tata Click पर, मैंने Tata Click से इसको buy किया है, जो हमें price मिला है, इसका वो है 60,990, लेकिन आपको add-on discount के साथ, अब यह आपका laptop, आपके budget में आपको मिल जाएगा, mostly laptops में क्या होता है, कि mostly laptop जिनमें 128GB SSD या 512 SSD होती है, वो approximately जो आपको other options में देखा जाए, तो other companies में यही laptop आपको 90,000 to 1 lakh आपको यह price का मिल जाएगा, लेकिन आप यह देख सकते हैं कि Lenovo ने बहुत ही कम price में, और बहुत ही efficient laptop आपका launch किया है, इसमें जो आप देख सकते हैं, तो 3 USB inputs, 1 HDMI port, 1 charging port, एक आपका, इस side में SD card slot, and this is headphone और audio jack, यह मिल जाता है, और यह आपका, बहुत ही जादा stylish design है, बहुत ही जादा slim laptop है, मैं आपको side से दिखाता हूँ, यह देखी किस तरीके से है आपका, यह laptop, और साथ ही साथ इसका weight बहुत ही जादा कम है, 1.85 kg, बाकी other companies के साथ, अगर हम इसको compare करें, तो वो 2 kg, 2.5 kg इस तरीके के laptop आदे हैं, तो मेरे हिसाब से तो यह एकदम आपके budget में best fit laptop है, इसका आप यह देख सकते हैं, जबसे जादा unique feature है, जिकी 180 degree rotation support करता है, तो यह 180 degree rotation पर आप देख सकते हैं, यह laptop है, बाकी यह ऐसे हैं आपको बहुत ही कम companies में, बहुत ही कम laptops में आपको 180 degree rotation आपको मिलता है, और इसमें आप देख सकते हैं, कि यह किस तरीके से कितना stylish laptop है, आपके budget में बिल्कुल fix होने वाला laptop है, अब बात करते ही हैं, इस laptop के कुछ unique features के बारे में, जो इस laptop को बाकी laptop से अलग बनाती है, तो पहला feature तो है flip to boot feature, यानि की, देखी कि, मैंने इस laptop में कोई भी button प्रेस नहीं किया है, और मैंने जैसे ही इसका lid on किया, वैसे ही यह laptop आपका on हो जगए, तो इसी को हम कहते है, flip to boot feature, जो कि बहुत ही rarely किसी laptop में आपको मिलता है, अब मैं आपको इस laptop के operation के बारे में बताता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि, इसमें मैंने अपना registration कर लिया है, और इसका display आप देख सकते हैं, full HD display है, एक और unique feature इसमें होता है, जो कि अब मैं आपको बताऊंगा, वेबकैम का, वेबकैम तो वैसे मैंने आपको बताया था कि 0.3 में पिक्सल का है इसका वेबकैम, तो आप इस पे जो लेबल लगा हुए, पहले हम इसको रिमूफ कर देते हैं, इसको हमने लिमूफ कर दिया, लेकिन उसके बाद भी आप देख रहे हैं कि, वेबकैम वाली विंडो पे कुछ भी नहीं बन के आ रहा है, तो इसमें एक add-on feature है, shutter का, इसमें अभी के लिए जो आपका इसका add-on feature है, इसमें shutter का है, तो अभी इसका shutter closed है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि, आपको किसी red color की चीज़ दिख रही होगी, webcam में, अब हम यहाँ पर इसके button से, इसको right-hand side पर shift करते हैं, तो देखिए तुरंथ इसका, आपका webcam on हो गया है, और जैसे हम इसको बन करते हैं, shutter को, वैसे इसका webcam बन हो जाता है, तो यह इस laptop का बहुत ही unique feature है, जो आपको बहुत ही कम laptops में मिलेगा, और यह actually आपका webcam protection के लिए होता है, इसका जो shutter आप on-off करते हैं, यह basically आपका webcam protection के लिए laptops में होता है, तो यह Lenovo के दो unique features हैं, एक पहला तो flip to boot का feature है, और दूसरा यह shutter feature है, तीसरा feature इसका यह है कि इसकी बहुत ही ज़्यादा efficient cooling है, मतलब कि आप जितने भी देर operation करेंगे, जितनी भी देर आप इस laptop को operate करेंगे, बाकी laptops क्या होते हैं, जनरल यह 2-3 hours के बाद वो गरम होने लगते हैं, लेकिन इसकी इतनी ज़्यादा efficient cooling है, कि आप इसको 2-3 hours बहुत अराम से यूज़ कर सकते हैं, बिना heating issue के, यह है कुछ photos हमारे Lenovo IdeaPad 3 की, देखिए कितना ज़्यादा sleek design है, इसका कितना ज़्यादा सुन्दा लग रहा है यह, Lenovo IdeaPad Slim 3 की unboxing के बाद भी, मैंने इसमें आपको हर तरीके की features बताए, जो आपके basic laptop में features होने चाहिए थे, और कैसे आपको यह lowest price में इतनी सारे features मिल रहें, तो आप इसको जाके जल्दी से जल्दी buy करिए, क्योंकि इसमें मैंने आपको हर एक feature बताया, यह बताए कि यह laptop कैसे दूसरी laptop से अच्छा है, दूसरे companies के laptop से अच्छा है, कितना lightweight और slim design laptop है, कि किस color का laptop है, कितना सुन्दा laptop और smooth laptop है, तो यह सब चीजे मैंने आपको इसमें बताई, तो आप अपना personal suggestion मेरे comment box में लिखके बताईए, कि आपको यह laptop कैसा लगा, और अगर आप यह laptop पहले से यूज़ कर रहे हैं, तो आपको यह laptop कैसा लगा रहा है, क्या response मिल ला है, तो वो भी आप मुझे बताईए, और हमारी वीडियो को जादे से जादे share करिए, Thank you.